हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का study iq पर। studyIQ के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूँ। दोस्तों, आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे पूछ सकते हैं। यहाँ आपको सभी लेक्चर्स के पीडीएफ भी जो है वो मिल जाएंगे। हम जिस विषय पे बात करने वाले हैं उसका संबंध उड़ीसा राज्य से है। तो उड़ीसा सरकार का एक 5T school transformation programme, कुछ ही समय पहले उड़ीसा सरकार ने 5T programme शुरू किया था, जिसके अंतर्गत अलग-अलग कार्यक्रम किए गए। इसी में 5T school transformation programme चलाया गया, जिसमें हाल ही में नए स्कूल्स जो हैं वो उसका उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा किया गया है। विस्तार से समझेंगे इस 5T school programme के बारे में। अगर आप उड़ीसा स्टेट एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज studyIQ पे अवेलेबल है। ये कोर्सेज आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं आपकी exam प्रिपरेशन में। तो डेफिनेटली इन कोर्सेज में Enrol करें और अपनी प्रिपरेशन को studyIQ के साथ बेहतर बनाएं। Odisha chief minister recently dedicated 142 schools under 5T school transformation program. तो एक 5T school परिवर्तन कार्यक्रम जिसको नाम दिया गया है, उसके अंतर्गत 142 स्कूल माननीय मुख्यमंत्री जी ने राज्य के अंदर लोगों को समर्पित करे हैं। यानी कि 142 स्कूल स्टार्ट किए गए हैं जिनका इस्तेमाल जो है वो राज्य के बच्चों को शिक्षित करने के लिए किया जाएगा और जो राज्य के लोगों की भलाई के लिए। As per the Honorable Chief Minister, the goal of school transformation is to help children dream big and move forward with confidence to face all challenges in life. जब माननीय मुख्यमंत्री जी ने इन स्कूलों का उद्घाटन किया तो उनका कहना था कि इस प्रकार के इनिशिएटिव का उद्देश्य ये है कि बच्चों को शिक्षा की मदद से उनका आत्मविश्वास बढ़ाया जाए, सभी चुनौतियों का सामना करने के लिए उनको मदद मिले और जितने भी लाइफ के चैलेंजेस हैं उनको ओवरकम करके वो एक सक्सेसफुल लाइफ व्यतीत कर सके। इसी दिशा में ये एक अहम कदम है। तो 142 स्कूलों को माननीय मुख्यमंत्री जी ने डेडिकेट करा है। अगर हम इस 5T programme की शुरुआत करें तो इस प्रोग्राम को उड़ीसा सरकार द्वारा शुरू किया गया था। 5T यानी कि 5 टी। अब टी का मतलब यहाँ पे क्या है? 5 टी यानी कि टी, टी पहला वाला है टीम वर्क, दूसरा है टेक्नोलॉजी, तीसरा है ट्रांसपेरेंसी, चौथा है ट्रांसफॉर्मेशन और पांचवा है टाइम लिमिट। यानी कि team work, technology, transparency, transformation और टाइम लिमिट, इन पांचों का इस्तेमाल करके जितने भी सरकारी कामकाज हैं उनकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट किया जाएगा, उनकी परफॉर्मेंस को आंका जाएगा। यानी कि कोई भी सरकारी काम अगर हो रहा है, कोई भी सरकारी अधिकारी कोई काम कर रहे हैं, तो देखा जाएगा कि क्या उसमें टीम वर्क इन्वॉल्व है, क्या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल उसमें सही तरीके से हो रहा है, क्या उस काम में ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता है, क्या ट्रांसफॉर्मेशन कुछ बदलाव आया है उससे, और क्या समय रहते एक टाइम लिमिट में वो काम पूरा हुआ है। इन पांच पैरामीटर्स के ऊपर these are the factors on which performance of government officials and projects will be judged. तो कोई भी सरकारी अधिकारी है या कोई सरकारी कामकाज किया जा रहा है, उसका पूरा का पूरा आंकलन जो है वो इन पांच पैरामीटर्स पर, जिसको 5T प्रोग्राम कहा गया है, उसके आधार पर होगा। और इसी 5T प्रोग्राम के अंतर्गत स्कूल्स में ट्रांसफॉर्मेशन किया गया है, 5T school transformation. क्या है ये 5T school परिवर्तन? Highlighting the initiative, the Chief Minister said school transformation is the best example of 5T program. इस 5T प्रोग्राम का बेहतरीन उपयोग जहां पर किया गया है या सबसे बेहतरीन उदाहरण अगर हम देखें तो वो है ये school transformation इनिशिएटिव, जहां पर technology, team work, time, transparency और ट्रांसफॉर्मेशन को एक साथ मिलाकर के बेहतरीन state of the art facilities के साथ में स्कूल्स बनाए गए हैं, जिनका लाभ राज्य के लोगों को मिलने वाला है। यहां पर एक एक करके किस तरीके से पांचों टी का यहां पे इन्वॉल्वमेंट है वो देखेंगे। सबसे पहले अगर टेक्नोलॉजी की बात करें, क्योंकि स्कूल्स के अंदर स्मार्ट क्लासरूम्स हैं, लाइब्रेरीज हैं, कंप्यूटर लैब्स हैं, मॉडर्न लेबोरेटरीज हैं, इन सभी चीजों में आधुनिक तरीके से टेक्नोलॉजी, आधुनिक टेक्नोलॉजी का, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है, जिस वजह से ये स्कूल्स जो हैं उनमें ट्रांसफॉर्मेशन आया है। क्यों आया है ट्रांसफॉर्मेशन? क्योंकि इन स्कूल की ट्रांसफॉर्मेशन में हमने smart classrooms, libraries, computers, modern laboratories लगाई, और ये सारी की सारी चीजें किस हेडिंग में आती हैं? ये आती हैं under the heading of technology. तो प्रौद्योगिकी के अंतर्गत ये सारी की सारी चीजें की गई हैं, यानी कि 5T में से पहला टी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इस पूरे प्रोग्राम में किया गया है। Similarly the joint effort of all is team work. अब दूसरा प्रिंसिपल कहता है 5T में दूसरा टी है टीम वर्क का, क्योंकि एक साथ 142 स्कूल जो है उनका ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, यानी कि सभी लोगों ने मिलकर के संयुक्त प्रयास से, टीम वर्क से ये सारा का सारा कार्य किया है, जिस वजह से 5T का दूसरा टी भी यहां पर इन्वॉल्व है। Third principle, the third principle is time. The school work has been completed in targeted time due to hard work and dedication. तो मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि जो तीसरा टी है वो है समय रहते, टाइम मैनेजमेंट। तो एक टाइम बाउंड मैनर में, एक समय सीमा में ये पूरा का पूरा कार्य पूरा हुआ है, जिस वजह से तीसरा टी जो है इस 5T प्रोग्राम का वो भी कंप्लीटली फुलफिल होता है। तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी है, टीम वर्क है, टाइम फ्रेम में काम हो रहा है।
इसके अलावा फोर्थ प्रिंसिपल है ट्रांसपेरेंसी, यानी कि पारदर्शिता। आप जानते हैं कि सरकारी कामकाज, बहुत सारे लोगों की ये शिकायत रहती है कि सरकारी कामकाज जो है वो पारदर्शिता से नहीं होते, ट्रांसपेरेंसी उसमें नहीं रहती है। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी यहाँ पर कह रहे थे कि देखिए, हमने जो कार्य किया है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी से है। हमारे 5T programme में एक टी जो है वो ट्रांसपेरेंसी के लिए है। तो ट्रांसपेरेंसी कैसे सुनिश्चित होगी? The changes that have taken place in the school have been discussed with the people of the area. जो भी बदलाव स्कूलों के अंदर लाए गए हैं, उन बदलावों के संबंध में क्षेत्र के लोगों से पहले चर्चा की गई, उनसे पूछा गया कि सरकार इस प्रकार के बदलाव लाना चाहता है, क्या आप लोग इन बदलावों से सहमत हैं, इस तरीके से ये कार्य किया जाएगा, यानी कि सारी की सारी बातचीत लोगों तक उनको बताई गई। तो पारदर्शिता, ट्रांसपेरेंसी जो है वो निरंतर बनाकर रखी गई। तो चौथा टी जो है ट्रांसपेरेंसी का, वो भी यहाँ पे फुलफिल होता है। Transparency is the biggest power of 5T program. तो यहां पर क्योंकि ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जब भी किसी सरकारी काम को हम लोग इंप्लीमेंट करते हैं, तो 5T में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो ट्रांसपेरेंसी है, क्योंकि वो आम आदमी को, एक आम सिटीजन को एम्पावर्ड फील कराता है। जब उससे सरकारी कामकाज के बारे में राय ली जाती है, फीडबैक लिया जाता है, तो वो सशक्त महसूस करते हैं। इस वजह से 5T programme में सबसे ज्यादा पावर अगर किसी में है तो वो ट्रांसपेरेंसी में है। और उसके बाद फिफ्थ टी जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन है। All of this has brought transformation which we can all experience. तो मुख्यमंत्री जी यहां पर कह रहे थे कि इस पूरे के पूरे प्रोग्राम से ट्रांसफॉर्मेशन आई है, परिवर्तन आया है स्कूल्स के अंदर। 142 स्कूल्स को ट्रांसफॉर्म करके लोगों को सौंपा गया है। तो ये पूरा का पूरा ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो इस 5T programme के अंतर्गत आया है। आसान भाषा में अगर हम इसको समझने की कोशिश करें तो सरकारी स्कूल्स को ट्रांसफॉर्म करके, परिवर्तित करके, उनमें state of the art facilities ला करके इस 5T programme के अंतर्गत नए स्कूल्स जो हैं वो शुरू किए गए हैं, स्कूल्स जो हैं वो समर्पित किए गए हैं राज्य को। तो ये है पूरा का पूरा 5T school transformation programme Odisha सरकार का। The Chief Minister said that school transformation program has eliminated differences between schools in the city and villages. ये चीज इंपॉर्टेंट है। इस प्रोग्राम से सबसे बड़ा लाभ क्या हुआ? इररिस्पेक्टिव ऑफ the fact कि स्कूल गांव में है, शहर में है, फैसिलिटीज सेम है। अब ऐसा नहीं है कि आप गांव के स्कूल में जाएंगे तो आपको लगेगा कि नहीं, यहां पर प्रॉपर फैसिलिटीज जो होनी चाहिए थी वो नहीं है। सभी फैसिलिटीज जो एक शहर के स्कूल में मिल सकती हैं वो अब गांव के स्कूल्स में भी मिल रही हैं। तो जो एक अंतर था सरकारी स्कूल्स में, चाहे वो शहर के हो या गांव के हो या सिटी और विलेज के स्कूल्स में जो डिफरेंस था, उसको पूरे तरीके से ओवरकम कर दिया गया है। The state government has reserved 15% seats in government medical and engineering colleges for the children of government school. और एक और बहुत बेहतरीन कदम सरकार द्वारा लिया गया है, जितने भी इंजीनियरिंग और मेडिकल के कॉलेजेस हैं उसमें 15% सीटें जो है वो आरक्षित कर दी गई हैं सिर्फ उन बच्चों के लिए जो सरकारी स्कूल से पढ़ करके आएंगे।
सरकार सरकारी स्कूल्स के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर कर रही है, परिवर्तित किया है स्कूल्स को, और उन स्कूल्स से पढ़ करके आने वाले बच्चों को 15% रिजर्वेशन आरक्षण जो है वो मिलेगा अगर वो मेडिकल या इंजीनियरिंग कॉलेजेस में दाखिला लेना चाहते हैं। तो इस तरीके से स्कूल्स का इंफ्रास्ट्रक्चर भी बेहतर हो रहा है और इस प्रकार के रिजर्वेशन देकर के मोटिवेट किया जा रहा है लोगों को कि वो सरकारी स्कूल्स की ओर रुख करें और यहां से पढ़ करके अपने जीवन में सफलता जो है वो हासिल करें। तो ये है उड़ीसा सरकार का 5T school transformation programme. I hope हमको विस्तार से ये आर्टिकल समझ में आया होगा। उड़ीसा स्टेट एग्जाम्स के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज study iq पे अवेलेबल है। कोर्सेज आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं आपकी exam प्रिपरेशन में, तो डेफिनेटली इन कोर्सेज में Enrol करें और अपनी प्रिपरेशन को हमारे साथ study iq के साथ बेहतर बनाएं। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।